पंजाब किंग्स और राजस्थान रॉयल्स के बीच सोमवार को होने वाले मुकाबले में निगाह बड़े हिटर्स पर होगी। पंजाब की कमान लोकेश राहुल और राजस्थान की संजू सैमसन के हाथों में है। दोनों टीमों की कोशिश IPL के सीजन में अपने अभियान की शुरुआत जीत से करने पर होगी। राजस्थान का दारोमदार ऑलराउंडर बेन स्टोक्स पर होगा, जो रन बनाने को बेताब होंगे। इसी तरह इंग्लैंड के उनके साथी जोस बटलर और नवनियुक्त कप्तान संजू सैमसन पहले से ही मैच में लय में होना चाहेंगे। राजस्थान की पारी की शुरुआत युवा प्रतिभावान यशस्वी जायसवाल और बटलर करेंगे, जबकि कप्तान सैमसन और स्टोक्स मध्यक्रम में जिम्मेदारी संभालेंगे। अगर ये चारों बल्लेबाज चल गए तो किसी भी आक्रमण पर भारी पड़ सकते हैं। वहीं राजस्थान रॉयल्स के पास कई अन्य विकल्प भी हैं, जिनमें शिवम दुबे, श्रेयस गोपाल, राहुल तेवतिया, रियान पराग और लियाम लिविंगस्टोन शामिल हैं। गोपाल, तेवतिया और पराग सभी लेग स्पिनर्स हैं। ऐसे में ये देखना दिलचस्प होगा कि टीम इनमें किन दो को मौका देती है। वहीं चोट के कारण तेज गेंदबाज जोफ्रा आर्चर की गैर मौजूदगी में रॉयल्स के ChrisMorris अपनी रफ्तार दिखाएंगे, जिन्हें टीम ने इसी साल खिलाड़ियों की नीलामी में 16 करोड़ 25 लाख रुपए की भारी भरकम राशि में खरीदा। वहीं दूसरी तरफ पंजाब के पास राहुल, मयंक अग्रवाल और क्रिस गेल जैसे आक्रामक बल्लेबाज हैं। राहुल और अग्रवाल ने पिछले सत्र में मजबूत सलामी जोड़ी बनाई थी और इस जोड़ी के बरकरार रहने की उम्मीद है। टीम के पास इंग्लैंड के डेविड मलान, तमिलनाडु के एम शाहरुख खान और वेस्टइंडीज के निकोलस पूरन जैसे अच्छे हिटर भी मौजूद हैं। टीम को बस अपने कोऑर्डिनेशन को सही रखने की जरूरत है। शाहरुख को दीपक हुड्डा और सरफराज जैसे खिलाड़ियों पर तरजीह मिल सकती है और वह टीम में फिनिशर की भूमिका निभा सकते हैं। टीम के गेंदबाजी आक्रमण की अगुवाई मोहम्मद शमी करेंगे, जिन्होंने पिछले सत्र में शानदार प्रदर्शन किया था। टीम के पास क्रिस जॉर्डन भी हैं। हालांकि ये देखना होगा कि शमी के साथ नई गेंद संभालने का मौका किसे मिलता है। स्पिन विभाग में टीम के पास मुरुगन अश्विन और रवि बिश्नोई जैसे गेंदबाज हैं। ये देखना काफी दिलचस्प होगा कि लंबे लंबे छक्के मारने वाले बल्लेबाजों की दौड़ में कौन आगे जाकर अपनी टीम को पहली जीत दिलवा पाएगा।
हर खबर पर होगी आपकी पकड़। सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल VidrohiANAND को और बेल आइकॉन दबाना न भूलिए।